हिंडनबर्ग की रिपोर्ट हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था पर हमला क्यों है, ये अगर आप अब भी नहीं समझे तो थोड़ी दुनियादारी समझाते हैं। हालांकि इसका कतई ये मतलब नहीं है कि अडानी पर हमले का मतलब भारत पर हमला है, बल्कि इसकी कहानी ऐसी है जिसे देखने के लिए आंखों से वामपंथ और अंग्रेजवाद का चश्मा उतारना होगा। ये तो आप भी जानते हैं कि भारत का आर्थिक और राजनीतिक रूप से मजबूत होना दुनिया को और खासकर अमेरिका और चीन जैसे देशों को तेजी से खटकता है। पश्चिमी देशों की स्थिति ये है कि वो अमेरिका के पिछलग्गू बनकर ही रह गए हैं। अमेरिका को कभी ये बर्दाश्त नहीं कि उसके सामने कोई देश खड़ा हो, बड़ा हो और उसको चुनौती दे। जब भी किसी ने चुनौती दी है तो वो किसी भी हद तक नीचे गिरा है, चाहे वो जापान पर परमाणु अटैक हो, रूस को विभाजित करवाना हो या फिर चीन से दुश्मनी हो। अभी जो बांग्लादेश में हुआ उसमें अमेरिका का बहुत बड़ा हाथ है, ये अब किसी से छिपा नहीं है। अब तो शेख हसीना ने चिट्ठी लिखकर सबको ये बता भी दिया कि अमेरिका बांग्लादेश के सेंट मार्टिन आइलैंड पर अपना अधिकार चाहता था और उसके एवज में हसीना की सत्ता का समझौता कर रहा था। हसीना ने माना नहीं और उसका अंजाम जगजाहिर है। ऐसे में यहाँ समझना जरूरी हो जाता है कि आखिर अमेरिका भारत से चाहता क्या है, बार-बार हिंडनबर्ग वाला सगुफा क्यों छोड़ता है। जब से भारत ने अमेरिका और पश्चिमी देशों को उनके घर में ही जवाब देना शुरू किया है, इनकी छटपटाहट बढ़ गई है। चाहे वो रूस से तेल खरीदने की बात हो, मिडिल ईस्ट से भारत के रिश्ते हों, ईरान से चाबहार पोर्ट डील हो या फिर अपनी शर्तों पर अमेरिकी कंपनियों को भारत में एंट्री हो, हर समय अमेरिका ने टांग अड़ाने की कोशिश की, यहाँ तक कि ट्रेड बैन की धमकी तक दी, लेकिन भारत टस से मस न हुआ, बल्कि विदेश मंत्री एस जयशंकर ने उनके घर में जाकर ही उनकी दोगली नीति की पोल खोल दी। अब ऐसी स्थिति में अमेरिका की छटपटाहट सातवें आसमान पर है, अपने सारे तंत्र खोलकर चौतरफा दबाव बनाने की कोशिश में लगा है। किसी भी देश को कमजोर करना हो, उस पर अपना नियंत्रण करना हो, तो आज के समय में उसे आर्थिक रूप से कमजोर करना जरूरी है। अब यहाँ सवाल ये उठ सकता है कि हिंडनबर्ग ने अडानी को ही क्यों चुना? भारत में अंबानी, टाटा, बिरला जैसे भी उद्योगपति हैं। अदानी को इसलिए चुना गया कि अगर उस पर अटैक किया जाए तो देश की जनता और बाकी दुनिया के इन्वेस्टर्स को भी इस बात पर जल्दी विश्वास होगा, क्योंकि वो अभी नए-नए बड़े उद्योगपति बने हैं। लोगों को लगेगा कि जरूर कुछ गलत किया है, तभी तो इतनी जल्दी इतनी बड़ी कंपनी बन गई। टाटा, बिरला और अंबानी के केस में ये वाला फॉर्मूला फिट नहीं होता।
साथ ही अडानी को लेकर राजनीतिक रूप से पहले से ही बदनाम करने की कोशिश तो जारी थी ही। मुझे ये समझ नहीं आता कि अगर किसी देश का प्रधानमंत्री किसी अपने देश के बड़े उद्योगपति के साथ खड़ा होकर फोटो खिंचवा लेता है तो इसमें कहाँ ये साबित होता है कि उसके कोई व्यवसायिक संबंध है या फिर किसी और तरीके से उसको मदद की जा रही है। और अगर कोई देश का उद्योगपति अच्छा कर रहा है, देश में रोजगार पैदा कर रहा है, देश के विकास में उसके जीडीपी में अपना योगदान दे रहा है, दुनिया में भारत का झंडा बुलंद कर रहा है, तो उसके साथ उस देश का प्रधानमंत्री को क्यों नहीं खड़ा होना चाहिए? क्या पीएम मोदी टाटा, बिरला या अंबानी के साथ फोटो नहीं खिंचवाते या उनके साथ मीटिंग नहीं करते? आपको ये समझना जरूरी है कि हिंडनबर्ग की टाइमिंग क्या है। पहला अटैक हिंडनबर्ग ने अडानी पर तब किया जब गौतम अडानी एशिया के सबसे अमीर और विश्व के तीसरे सबसे बड़े अमीर उद्योगपतियों के लिस्ट में आ गए और जिस तेजी से अडानी का ग्रोथ हो रहा था उससे उम्मीद जताई जा रही थी कि जल्दी ही विश्व के सबसे अमीर उद्योगपति बन जाते। लेकिन अमेरिका और पश्चिमी देशों को यह मंजूर नहीं था। आप फोर्ब्स के टॉप और अमीर उद्योगपतियों की लिस्ट देखिए तो कभी भी टॉप टेन में सबसे ज्यादा अमेरिकी ही दिखेंगे। उसके बाद यूरोपियन, एशिया के इक्के दुक्के लोग का कभी कभार नाम आता है, वो भी नवें या दसवें नंबर पर ही। अमेरिका हर तरह से अपनी प्रभुत्व को बनाए रखने की कोशिश में लगा रहता है। तो उस समय हिंडनबर्ग की रिपोर्ट ने भारत में तहलका मचा दिया, विपक्ष को भी जबरदस्त मुद्दा मिला। पहली बार चूंकि इस तरह से कोई रिपोर्ट आई तो इन्वेस्टर्स को भी समझ नहीं आया और आनन फानन में लोगों ने अपना पैसा निकालना शुरू किया। भारत का शेयर मार्केट धड़ाम से गिरा। भारत में मोदी विरोधी लोग और तेजी से अपना पांव पसारने लगे। अमेरिकी मीडिया, अमेरिकी का बड़ा सटोरिया और स्टॉक निवेशक जॉर्ज सोरोस, जिसने कभी इंग्लैंड के सबसे बड़े बैंक को कंगाल कर दिया था, वो भी अडानी के मुद्दे में कूद पड़ा और पीएम मोदी और अडानी के रिश्ते में बोलना शुरू कर दिया। सोरोस, जिस पर अपनी ओपन सोसाइटी फाउंडेशन के जरिए अलग-अलग देशों में फंडिंग कर प्रोपेगेंडा चलवाने का और सरकारों पर दबाव बनाकर अपने हित में फैसले लेने को मजबूर करने का आरोप लगता रहा है। जॉर्ज सोरोस मूलतः हंगरी के हैं। इनके इन्हीं नीतियों के कारण अपने ही देश में इन पर प्रतिबंध लगा दिया है और बजाप्ता स्टॉप सोरस नाम से विधेयक लाया गया। भारत के भी कुछ मीडिया, टीवी से बेरोजगार हुए कुछ पत्रकार से लेकर वामपंथी ग्रुप ने मोदी अडानी के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया और उसका असर भी मार्केट पर दिखा था। लेकिन अंत में सुप्रीम कोर्ट ने इन सब आरोपों को आधारहीन बताया और भारत की वित्त नियामक संस्था ने हिंडनबर्ग को कारण बताओ नोटिस भी जारी किया। अब इस घटना यानी पहली रिपोर्ट के 18 महीने बाद जब भारत में स्थिति फिर वापस अपने ट्रैक पर लौटी, आज जब दुनिया में रिसेशन का दौर चल रहा है, भारत का शेयर मार्केट अपने बूम पर है, न तो अडानी को आगे बढ़ने से रोक पाए और न ही मोदी को तीसरी बार पीएम बनने से, तो फिर एक शगुफा लेकर आया है हिंडनबर्ग।
और इस बार भारत के सबसे बड़ी वित्त नियामक संस्था सेबी, जो भारत सरकार की एक ऑटोनॉमस संस्था है जिसे वैधानिक शक्तियां प्राप्त है, उस पर अटैक करने की कोशिश की है। मतलब कुछ ऐसा करने की कोशिश कि अब दुनिया भर के निवेशकों का विश्वास किसी एक कंपनी या ग्रुप से नहीं बल्कि भारत के पूरे शेयर बाजार से उठ जाए, भारतीय व्यवस्था से उठ जाए। अगर इस कंपनी ने इन्वेस्टिगेशन पहले किया था तो जो बातें ये आज बता रहा है वो अठारह महीने पहले भी बता सकता था, लेकिन अपने सारे शगुफे एक साथ नहीं छोड़ना चाहता था। शगुफा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसे सबूत नहीं कहा जा सकता, क्योंकि हमारे देश के सर्वोच्च न्यायालय ने अभी तक इसे कोई सबूत माना नहीं है। और जब हमारे देश की सबसे बड़ी वित्त नियामक संस्था ने आधारहीन आरोपों के लिए इसके खिलाफ कारण बताओ नोटिस जारी किया, तब ये एक और शगुफे के साथ आया है, वो भी कारण बताओ नोटिस जारी करने वाले के ही खिलाफ। और टाइमिंग इतनी शानदार चुनी है कि उधर बांग्लादेश में अमेरिका तख्ता पलट कर रहा है, हिंदुओं पर अत्याचार हो रहा है, तो इन सब बातों से दूर होकर भारत में इसकी चर्चा हो और बांग्लादेश में अमेरिका अपना मनमानी करता रहे, हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार की बात दुनिया तक ना आए, भारत के शेयर बाजार में भूचाल आ जाए, आर्थिक राजनीतिक रूप से भारत में अस्थिरता आए, क्योंकि इस बार ये उम्मीद थी कि बीजेपी ने मिली-सुली सरकार बनाई है तो मोदी उतने मजबूत स्थिति में नहीं होंगे और विपक्ष इस रिपोर्ट पर हल्ला मचाने को तो तैयार रहेगा ही। लेकिन हिंडनबर्ग, अब देश की जनता तुम्हारी असलियत जान गई है। जो शॉर्ट सेलिंग करके एक तरह से उगाही करते हो, उससे भी लोग परिचित हो चुके हैं। लोगों को बेवकूफ़ बनाकर तुम पैसे बना रहे हो, ये अब निवेशक भी समझ चुके हैं। अब भारत के लोगों को किसी विदेशी व्यक्तिगत संस्था पर भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही उसके ज्ञान पर ध्यान देने की ज़रूरत। हमारे देश में अपनी जांच एजेंसियां हैं, अपनी संस्थाएं हैं और आपसे कहीं बेहतर हैं और हमें उस पर पूरा भरोसा है। जो लोग अपने लोगों, अपनी संस्था, अपने सिस्टम पर भरोसा नहीं करते, उनका हाल बांग्लादेश, श्रीलंका और पाकिस्तान जैसा ही होता है। इसलिए मैंने शुरू में बोला था कि ये रिपोर्ट सिर्फ एक भारतीय उद्योगपति ये या एक भारतीय संस्था पर नहीं बल्कि पूरे भारत पर हमला है और इसमें हिंडनबर्ग तो एक प्यादा है। असली खिलाड़ी तो कोई और है जिसके पास सोरोस और सीआईए जैसे कई टूल्स और भी हैं। बस हम लोगों को सतर्क रहने की ज़रूरत है।